सबके लिए नमस्कार, मैं हूं डॉक्टर अभिलाष Hyderabad से। आज हम इस वीडियो में ये डिस्कस करने वाला है कि अगर कोई इंसान को मोशन जाते समय बहुत जलन हो रहा है या दर्द हो रहा है या कभी-कभी अगर खून आ गया तो क्या हो सकता है बोल के हम आज इस वीडियो में डिस्कस करने वाला है। चलो शुरुआत करेंगे। सो, अगर ये मोशन जाने वक्त दर्द क्यों हो रहा है बोल के हम डिस्कस करने के पहले हम ये डिस्कस करेंगे कि मोशन जाने की जगह पे कौन सा बॉडी पार्ट्स होता है, ताकि बाद में वीडियो अच्छी तरह समझ जाएगा। सो, अगर हम मोशन जाने के रास्ता कैसे होता है देख गया तो मोशन जाने के रास्ते में एक पाइप जैसे रहता है। ये पाइप में भी दो पार्ट्स रहता है, ऊपर वाला नीचे वाला। ऊपर वाला पोर्शन को हम रेक्टम बोला जाता है। इसका फंक्शन क्या है कि ये डैम जैसा है, जैसे ये रेक्टम बोला गया डैम में पानी की जगह पे मोशन आके भरते रहते हैं। जब एक लेवल के ऊपर मोशन भर गया तो वो फिर ये डैम को, ये रेक्टम को खाली करना पड़ेगा। तो वो जो नीचे पार्ट को एनल कैनाल बोला जाता है, ये एनल कैनाल के आजू-बाजू में हमारा मोशन हमारे परमिशन के बिना लीक नहीं होने के लिए स्पिंक्टर्स बोल के मांसपेशियां रह जाता है। मान लीजिए यही पाइप है, ये पाइप मोशन जाने का रास्ते मान लिया तो ऊपर वाला पोर्शन को रेक्टम बोला जाता है, नीचे वाला पोर्शन को एनल कैनाल बोला जाता है। ये एनल कैनाल को डैम गेट्स जैसे समझ लिया तो ये गेट्स हमारे हिसाब से खोलना बंद करना होते रहते हैं। ये खोलने बंद करने का काम करने वाला मांसपेशियां को ही हम स्पिंक्टर्स कहते हैं। ये स्पिंक्टर्स में भी दो तरीका का रहता है, अंदर वाला बाहर वाला। अंदर वाला तो पूरा अपने आप काम करते रहते हैं, जैसे हमारा हार्ट काम करते हैं। जैसे मान लीजिए हम ट्रेडमिल के ऊपर चल रहे हैं या आंखों के सामने कुछ एक्सीडेंट देख लिया, हमारा बिना मालूम होके हमारा हार्ट रेट जैसे बढ़ जाता है, वैसे ही जो अंदर वाला स्पिंक्टर, इंटरनल स्पिंक्टर जो बोला गया है, वो अपने आप काम करते रहते हैं। फिर जो बाहर वाला है एक्सटर्नल स्पिंक्टर, वो पूरा हमारा कंट्रोल में रहते हैं, हाथ पैर जैसे, जब हम मोड़ना है मोड़ सकते हैं, जब खोलना है खोल सकते हैं। नेक्स्ट बात आते हैं ये मोशन जाने के टाइम पे जलन या दर्द क्यों होगा और उसका कारण क्या हो सकता है देख लिया तो बहुत सारे कारण हो सकता है वो जलन होने के लिए। उसमें प्रप्रथम हम मेनली ये डिस्कस करना है कि मोस्टली अगर दर्द किस कारण की वजह से हो गया देख लिया तो मोस्टली फिशर बोल के एक बीमारी होते हैं या फिस्टुला बीमारी बोल के, पाइल्स बोल के बहुत सारी बीमारी हो सकता है।
अगर ये देखा गया तो ये फिशर में एग्जैक्टली क्या हो सकता है, जलन या दर्द क्यों होगा देखा गया तो जैसे डिस्कस किया गया है, ये मोशन जाने के रास्ता एनल कैनल का जो आखिरी भाग देख लिया तो वो जनरली ऐसे बंद पड़ा रहता है। जैसे मोशन आ जाता है हल्का सा एक खोल के, जैसे मोशन होने के बाद फिर अपने आप बंद होते रहते हैं। तो ये काइंड ऑफ रबर बैंड जैसे काम कर रहा है, थोड़ा सा स्ट्रेच हो रहा है फिर अपने आप बंद हो रहा है। यही रबर बैंड को ज़्यादा खिंचावट किया तो क्या होगा, कहीं पे वो टूटने की चांसेस रह जाता है। वैसे ही किसी को किसी ने पार्टी किया या बहुत ज़्यादा दारू पी लिया, दारू पीने के बाद साथ साथ नॉनवेज भी बहुत ज़्यादा खा लिया, अगर नॉनवेज बहुत ज़्यादा खा लिया तो क्या होगा, मोशन थोड़ा सा खड्डा जैसे बन के मोशन जाते वक्त ये जैसे हमने डिस्कस किया हल्का सा एक खुल जाएगा फिर अपने आप बंद हो जाएगा। अगर इसी के ऊपर मोशन बहुत बहुत पत्थर जैसे आ गया, बहुत तेज नहीं आ रहा है, तो उस समय क्या होगा, बहुत ज़्यादा स्ट्रेच होने की वजह से बहुत ज़्यादा स्ट्रेच होके उसको जैसे रबर बैंड को ज़्यादा स्ट्रेच किया तो जैसे टूट जाएगा, वैसे ही ये मोशन जाने के रास्ते के ऊपर भी पत्थर जैसे मोशन आने की वजह से कहीं पे चीरा जैसे लग गया तो उसी को हम फिशर बोला जाता है। चीरा मतलब बहुत बड़ा चीरा नहीं होगा, एक पेन से एक छोटा सा लाइन ड्रॉ किया तो कितना छोटा चीरा लगेगा उतना छोटा ही चीरा लगेगा। बट उस चीरा को भरने के लिए या उतना छोटा चीरा भयंकर दर्द तो देते रहते हैं। क्यों देते रहते हैं देखा गया तो जनरली वही चीरा या हाथ या पैर पे या पेट के ऊपर है तो उसको हम पट्टी करेंगे और सबसे इम्पॉर्टेंट उसको इन्फेक्शन ना होने के लिए कवर करके रख लेंगे एंड रेस्ट भी दे सकते हैं हाथ या पैर के ऊपर हो गया तो। अगर वही चीरा मोशन जाने की जगह पे हो गया तो सबसे गंदी बात यह है कि उसको ना हम रेस्ट दे पा रहे हैं ना उसको इन्फेक्शन ना होने के लिए कंट्रोल कर पा रहा है। तो ये सारी कारण की वजह से छोटा चीरा भरने के लिए भी बहुत टाइम ले रहे और उसको जो छोटा चीरा, चीरा तो छोटा है बट जो दिक्कत दे रहे वो बहुत बड़ा हो रहा है, क्योंकि मोशन जाते समय हर बार उसके ऊपर रगड़ना होने की वजह से उसको घाव भरने के लिए कभी-कभी महीने भी लग सकते हैं, कभी-कभी महीने वेट करने के बावजूद भी वो बिल्कुल भरेगा नहीं और उसका दर्द और तेज होते रहते हैं। और ऐसे ही छोड़ा गया तो सर्जरी किन लोगों में ज़रूरत पड़ेंगे या जिसको फिशर डायग्नोस हो गया इलाज क्या होगा देखा गया तो मेनली पेशेंट हमारे पास आके पूछते रहते, कुछ तो कुछ दवाई देते रहना, दवाई दे दो, दवाई दे दो बोलते रहते हैं। बट मैं क्या बोलूँगा कि दवाई से ज़्यादा बेनिफिट किससे मिलेगा या मेन ट्रीटमेंट फिशर में क्या होगा देख लिया तो मेन डिसाइडिंग फैक्टर जो हमारे को सर्जरी ज़रूरत पड़ेंगे या सर्जरी ज़रूरत नहीं पड़ेंगे क्या डिसाइड करेगा देख लिया तो मेनली डाइट डिसाइड करेगा, क्योंकि खाने पीने में फाइबर अच्छा नहीं है या पानी का कंटेंट, पानी का परसेंटेज हमारा बॉडी में कम हो गया तो क्या होगा, मोशन पत्थर जैसे बनके वो फिशर कभी भरेगा नहीं है और ऐसे ही रह गया तो सर्जरी की भी ज़रूरत पड़ सकते हैं। तो मैं आज इस वीडियो में ये बताने वाला हूँ जिसको फिशर है वो घर पे जो पांच ज़रूरी चीज़ जो फॉलो करना है, घर पे ही रह के कैसे फिशर को बीमारी को ठीक कर सकते हैं, आज हम इस वीडियो में डिस्कस करने वाला है। तो पहले बात आती है कि ये फिशर को भरने के लिए मेन इंपॉर्टेंट थिंग जैसे बताया है, मेडिसिन से ऊपर first important thing is diet. हमारा खाना पीना कैसे है, क्योंकि जो भी मोशन बन रहा है जो हमारा खाना है उससे ही बन रहा है, तो अगर खाना ही सही नहीं है तो जो मोशन उससे बन रहा है वो भी खराब होगा और फिशर भरेगा ही नहीं है। तो अगर फिशर भरना है तो सबसे फोरमोस्ट इंपॉर्टेंट जो खाना खा रहे हैं उसमें फाइबर कंटेंट कितना है। फाइबर मतलब क्या है, मेनली फ्रूट्स एंड वेजिटेबल्स में कितना फाइबर कंटेंट है, और to be frank generally fruits and vegetables भरपूर खाते रहना है। और सेकेंड इंपॉर्टेंट चीज़, पानी कितना पी रहे, कम से कम अगर किडनी का प्रॉब्लम या हार्ट का प्रॉब्लम नहीं है उन लोगों में कम से कम तीन चार लीटर से ऊपर ज़्यादा पानी पीते रहना है। नहीं तो क्या होगा, जो भी मोशन बन गया है उससे पूरा हांतड़ी पूरा पानी खिंचवा के मोशन को पत्थर जैसे बनाएंगे। इसलिए हमेशा हाइड्रेशन रहना इंपॉर्टेंट है ताकि मोशन पत्थर जैसे नहीं बनेगा। उसके अलावा तीसरा प्रिकॉशन ये होगा कि नॉनवेज और मैदा प्रोडक्ट्स को सबको बंद करना पड़ेगा, नहीं है तो क्या होगा, वो फिशर का हीलिंग बहुत डिले हो जाएगा। क्योंकि जनरली भी देखा गया तो ये फिशर में हीलिंग कैसे होगा, कितने दिन होगा, कितने दिन में हीलिंग होगा बोल के बहुत सारे लोग पूछते रहते हैं। उसके लिए मेरा सिंपल जवाब है, हम स्नेक एंड लैडर जैसे गेम खेलते समय जैसे हम लोगों को स्नेक्स भी आता है, लैडर्स भी आता है, वैसे ही हमारा फिशर में भी हीलिंग में स्नेक एंड लैडर जैसे गेम है। क्योंकि कभी भी मोशन अगर हार्ड आ गया तो वो स्नेक जैसा है, हम ऊपर तक पहुंचने के बाद भी एक दिन मोशन अगर कड्डा आ गया तो फिर वो फिशर जो भी अब तक गांव भर गया वो पूरा खो जाएगा और हीलिंग फिर दोबारा शुरुआत से होना पड़ेगा। इसलिए एक दिन भी कॉम्प्रोमाइज़ होना ही नहीं है डाइट के मामले में, तो नॉनवेज और मैदा आइटम्स ज़रूर अवॉइड करते रहना है। और फोर्थ एडवाइस ये होगा कि जो फिशर है, जो चीरा तो मोशन जाने के जगह पे लगाने की वजह से सिट्स बाथ बोल के एक चीज़ करना पड़ेगा। सिट्स बाथ मतलब क्या है कि हर बार मोशन जाने के बाद एक टब में गुनगुना पानी लेके उसमें पाँच दस मिनट बैठने की ज़रूरत पड़ेगी। ये पाँच दस मिनट गुनगुना पानी में बैठने की वजह से कैसे फ़ायदा होगा और क्या उपयोग है उससे देखा गया तो फर्स्ट थिंग इसकी क्लीनिंग के लिए हेल्प होगा, क्योंकि चीरा के ऊपर अगर मोशन वहीं पे अटक गया तो ये फिशर इन्फेक्शन जैसे बनके फिस्टुला डेवलप होने की, भगंदर डेवलप होने की चांसेस रह सकता है। तो वो ना होना है तो ये टब में गुनगुना पानी में नमक या बेटाडिन सॉल्यूशन डाल के बैठना ज़रूरी है। और सेकेंडली ये सिट्स बाथ कैसे हेल्प होगा कि जनरली भी कहीं पे बॉडी एक्स हो रहा है, बॉडी पेन हो रहा है तो क्या करेंगे, गर्म पानी से हम टच करते रहेंगे ताकि थोड़ा सा पेन में आराम मिलेगा। वैसे ही ये फिशर में मोशन जाने के बाद हंड्रेड परसेंट जलन और दर्द होते रहते हैं। वो जलन या दर्द को थोड़ा सा सुकून मिलने के लिए ये टब में गुनगुना पानी में बैठने से थोड़ा सा आराम मिल ही जाएगा। और पांचवा एडवाइस ये दे दूंगा कि ये मोशन जाने के बाद रगड़ने की वजह से जो दर्द उठ रहा है उसको कम करने के लिए लिग्नोकेन या लॉक्स टू परसेंट जेल बोल के एक ऑइंटमेंट आ जाता है। वो लोकल एनेस्थीसिया क्रीम होने की वजह से मोशन जाने के पहले और मोशन जाने के बाद या जब भी दर्द है ये मलम मोशन जाने की जगह पे लगाया तो जो भी ये फिशर की वजह से दर्द उठ रहा है ये लोकल एनेस्थीसिया होने की वजह से वो दर्द भी कम हो जाएगा। तो जो पांच टिप्स हम दे दिया क्या है, पहले चीज़ हाई फाइबर डाइट लेना है ताकि ज़्यादा फ्रूट्स, वेजिटेबल्स, ओट्स खाते रहेंगे। सेकेंड एडवाइस ये है कि नॉनवेज और मैदा आइटम्स पूरा बंद करना है। तीसरा एडवाइस है कि हर रोज़ पानी तीन से चार लीटर कम से कम पीते रहना है। और फोर्थ एडवाइस ये है कि हर बार मोशन जाने के बाद या जब भी दर्द उठा है एक टब में गुनगुना पानी लेके उसमें बैठना। और पांचवा एडवाइस ये है कि मोशन जाने के बाद या जब भी दर्द उठा है सिट्स बाथ के साथ ये लोकल एनेस्थीसिया ऑइंटमेंट को लगाए तो आराम मिलने की चांसेस रह सकता है। अगर आप लोगों को और अपॉइंटमेंट चाहिए या कंसल्टेशन चाहिए तो Hyderabad में हम अवेलेबल है। नीचे दिया गया हेल्पलाइन पे आप लोग कांटेक्ट कर सकते हैं। Thank you.